असलाम उलाइकूम वीवर्स आज की इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि हैकर और प्रोग्रामर के अंदर क्या डिफ्रेंस होता है और किस किसम की थिंकिंग या थौर्ट्स यू है ये दोनों रखते हैं सबसे पहले मैं आपको एक बात यहां पे क्लियर कर दूँ कि हर हैकर जो है वो एक प्रोग्रामर होता है मगर हर प्रोग्रामर हैकर नहीं होता है और नहीं वो बन सकता है तो thinking जो होती है वो matter करती है आपको एक hacker बनने में या एक programmer बनने में अब चलते हैं और देखते हैं कि ये thinking क्या होती है सबसे पहले हम देखते हैं एक programmer की thinking computer coding या programming के अंदर जो चीज सबसे ज्यादा आपके लिए headage होती है वो होते है bugs या errors अब एक programmer जो है उसकी ये thinking होती है ये कोशिश होती है कि वो इन bugs को जल्दी से जल्दी खतम कर ले उसका mind बस यही कहता है कि इन bugs को खतम किया जाए ताकि हमारा code या program या software जो है वो सही तरह के से run हो एक hacker की जो thinking होती है वो इसके बिल्कुल opposite होती है जब वो किसी bug को देखता है तो वो उस bug को खतम करने की बजाए उसके बारे में मजीद जानने की कोशिश करता है और ऐसे ऐसे तरीके ढूणने की कोशिश करता है कि इस bug को यूटिलाइज करके वो किस किस तरह से दूसरों के सिस्टम में घुश सकता है और इस bug को मजीद किस किस जगा पे इस्तमाल किया जा सकता है तो यह वो में ठिंकिंग पॉइंट होता है जहां से प्रोग्रामर जो है वो एक हैकर की लेवर तक पहुंचता है जब वो देखता है कि बग से कैसे कैसे हम बेनिफिट्स ले सकते हैं थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड स्पेशली वेबसाइट डिवेल्पमेंट से रिलेटेड वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस वीडियो को लाइक कर लें